लोगडान खुलते हैं जिस इंडास्ट्री में एक के बाद एक धम्मा पर देखने को मिल रहे हैं वो है भोचपुरी जहां लगातार आए दिन किसे न किसी स्टार की तरफ से किसी नएगी या फिर्म के एलान का तोहफा मिल रहा है ऐसे ही बैक टुबैक सप्राइज जो स्टार अपने फ्रांस को दे रहा है वो है भोचपुरी की शान कहे जाने वाले पवनसे जिन्होंने अपने गीतों से लेकर नई फिर्म के अगान तक से फ्रांस में नया रोमांच भर दिया है अगर बात करें उनकी हाली एलान की तो जोड़ी वो अपनी पुरानी दोस्त और भूचपुरी कुई रानी चटर जी के साथ परदे पर बापसी कर रहे है और उने देने जा रहे हैं ऐसे दो मों के जिससे इस बात से तो साफ इशारा मिल चुका है कि अब इन दोनों की यार ही स्क्रीन से गायब हो गई लेकिन अब पवन और रानी काफी टाइम बात एक साथ आ गए हैं तो यकीन अब तो स्क्रीन पर आग ही लगेगी हाला कि मौका पवन रानी को इन दो बातों के जरिये दे रहे हैं तो कौन सी है वो आईए आपको बताते हैं नमबर वान बोल बम गीत में होगा धमात जैसा कि कल ही हमने आपको बताया था कि रानी पवन के इन दिनों बोल बम गीतों की शूटिंग के लिए कोरोना वायरिस के दौर में मुंबई से बिहार आई और इसके वीडियो सौंग की कुछ तस्वीरे हमने आपको कल हमारे चैनल पर भी दिखाई थ दिस तरह हस्ते मुस्कुराते दोनों साथ खड़े हैं उससे पता चलता है कि दोनों में बहुत अच्छे रिलेशन बन चुके हैं फिल्म बोस से होगी धमाकेदार जोडी की वापसी स्ट्रेमिंग स्टार पवन की जोडी यूँ तो कई आक्रिसिस के साथ जमई लेकिन जितना पसंद पवन रानी की जोडी को भुचपूरी अजवार ने किया उतना ही शायक किसी और जोडी को किया हो ऐसे में जब दोरों के बीच इनकी दोस्ती खराब होनी की खबरे मीडिया में आई तो फैंस की दुलों में हल चल होने लगी उन्हें लगने लगा कि शायद ही अब वो पवन और रानी को स्क्रीन पर देख पाए देखा जाए तो अपवन अपनी खास दोस्त रानी पर पूरी तरह महरबान है फिलाल देखना होगा कि नाए फ्लेवर में पुरानी जोडी फिर से क्या रंग जमाती है तो इस पर आप क्या रखते हैं अपनी राए ज़रूर शेय कर दीजिएगा अपना जवाब नीचे दि क्या एको